बालियां निकलने के बाद जब बालियां नीचे लटक जाती हैं तो कोई भी सिस्टमिक दवा hopper पर इतनी अच्छी तरीके से काम नहीं करती हैं। तो फिर इस कंडीशन पर हमें अपनी फसलों में जो कॉन्टैक्ट बेस्ड इंसेक्टिसाइड आते हैं तो इसका प्रयोग करना पड़ता है। अगर इस समय भी मतलब धान पकने में 20-25 दिन और लगेंगे तो इस समय अगर hopper का अटैक बहुत ज़्यादा हो जाता है तो भी हमारी फसल की जो पैदावार होती है वो पाँच से छः क्विंटल की पैदावार कम कर सकता है, मतलब हमारी फसल सूख के गिरने लगती है। इसीलिए BPMC जो कॉन्टैक्ट बेस्ड दवा आती है तो फिर इसका प्रयोग करना पड़ता है। BPMC का प्रयोग हम अपनी फसलों में दो तरह से कर सकते हैं, एक तो स्प्रे के द्वारा छिड़काव कर सकते हैं और दूसरा रेत में मिलाकर भी छिड़काव कर सकते हैं। इसके अलावा इसका सबसे अच्छा रिजल्ट तब मिलता है जब धान के एक पौधे में दस से पंद्रह भूरे कूदने वाले माऊ दिखाई देते हैं, तो इसे रेत में मिलाकर छींटा देने से भूरे माऊ का पूरी तरीके से सफाया देखने को मिलेगा, क्योंकि रेत के साथ ये दवा एकदम जड़ों के पास चली जाती है, जिससे बाद में ये दवा धीरे धीरे अपनी गैस के द्वारा hopper पर तुरंत असर करने लगती है और hopper पूरी तरीके से मर।